Hello everyone, myself Muskan Sharma and welcome you to Udit Pharmacy. तो आज हम हमारा D Pharma 1st year का जो सब्जेक्ट है that is human anatomy and physiology, उसके revision MCQ's आज डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, location of the fertilization in the human body is dash. हमें बोला गया है कि कौन सी लोकेशन पर, कौन सी जगह पर फर्टिलाइजेशन होती है ह्यूमन बॉडी में। Is it uterus, ovary, fallopian tube या सर्विक्स? तो फर्टिलाइजेशन होता क्या है, जब स्पर्म मीट करता है किसके साथ, एग के साथ, तो उस प्रोसेस को बोला जाता है फर्टिलाइजेशन। तो ये प्रोसेस कहाँ होता है, जैसे ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, मैं रफली अगर ड्रॉ करूँ तो ठीक है, तो ये यूट्रस का पार्ट है, तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होती है। ये चीज क्या कहलाती है, ये चीज कहलाती है फेलोपियन ट्यूब। यूट्रस इस पूरे को बोला जाता है, तो ये नहीं आएगा। ओवरी क्या है, ओवरी यहाँ पे होती है, ये एग रिलीज करती है, तो ये भी नहीं है। फेलोपियन ट्यूब करेक्ट आंसर है। सर्विक्स की बात करें तो सर्विक्स यूट्रस का नेक होता है, नीचे जाके आता है, तो ये भी नहीं है। तो करेक्ट क्या है हमारे पास, option C, that is fallopian tube. तो location of fertilization human body में कौन सी है, फेलोपियन ट्यूब। आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। क्या लिखा है, sebaceous glands are responsible for dash the nipple during the lactation. हमें बोला जो सिबेशियस ग्लैंड होती है वो क्या करती है निप्पल को ड्यूरिंग लैक्टेशन। जब कोई मदर प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, जब उसका बेबी हो जाता है तो वो मिल्क प्रोड्यूस करती है अपनी ब्रेस्ट से, तो उसके निप्पल पे जो सिबेशियस ग्लैंड्स होती है वो क्या काम करती है, वो लुब्रिकेट करने का काम करती है, प्रोटेक्ट करने का काम करती है, मेंटेन करने का काम करती है, इनमें से कोई भी नहीं करती है। तो सिबेशियस ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स होती है जो सीबम निकालती है। क्या निकालती है, सीबम। सीबम को बोले तो मतलब ऑयल निकालती है। तो ऑयल जो निकलता है उसका बेसिक काम क्या होता है, ल्यूब्रिकेशन का। क्या काम होता है, ल्यूब्रिकेट करने का, उसे गीला रखने का, ठीक है। प्रोटेक्शन में कोई रोल प्ले नहीं करती है, मेंटेनेंस में कोई रोल प्ले नहीं करती है, ये भी नहीं है। तो करेक्ट क्या है हमारा option A, that is lubricating, कि जो सिबेशियस ग्लैंड्स है वो सीबम निकालते हैं और वो क्या करते हैं, ल्यूब्रिकेट करते हैं निप्पल को लैक्टेशन के टाइम पर। आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन में क्या लिखा है, which cells of pancreas secrete glucagon. कौन से सेल ऐसे हैं पेनक्रियास के जो ग्लूकागोन निकालते हैं? तो जो हमारे पास पेनक्रियाज है उसमें हमारे पास आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस होते हैं, उसमें हमारे पास तीन तरह के सेल्स होते हैं, अल्फा सेल्स होते हैं, बीटा सेल्स होते हैं और हमारे पास डेल्टा सेल्स होते हैं, ठीक है। जो अल्फा सेल्स होते हैं वो हमारे प्रोड्यूस करते हैं ग्लूकागोन, जो बीटा सेल्स होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं इंसुलिन, और जो डेल्टा सेल्स होते हैं वो हमारा कौन सा हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं, सोमैटोस्टेटिन, सोमैटोस्टेटिन प्रोड्यूस करते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि कौन सा ग्लूकागॉन निकालता है, तो कौन सा निकाल रहा है, alpha cell. So correct answer क्या हो गया, ऑप्शन ए। बीटा गलत है क्योंकि ये इंसुलिन निकालता है, डेल्टा सोमैटोस्टेटिन निकालता है, नन ऑफ द अबव है नहीं क्योंकि एक हमें करेक्ट मिल गया है, तो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास अल्फा सेल्स। तो अगर आपको ये सारी चीजें थ्योरी में कवर करनी है तो हमारा Udit Pharmacy क्लासेस का एप्लीकेशन है, आप गूगल प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, या उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। और अगर कोई भी क्वेरी है, डाउट है कोर्स से रिलेटेड, तो आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। आगे चलते हैं, लिखा है parathyroid hormones have what influence on calcium level. हमें बोला है कि जो पैराथायराइड हार्मोन है हमारे, वो उनका कैल्शियम पे क्या इन्फ्लुएंस होता है बेसिकली, ठीक है। तो पैराथायराइड हार्मोन को हम पैराथॉर्मोन भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पैराथॉर्मोन, ठीक है। तो ये क्या करते हैं बेसिकली, ये निकालता कौन है इन्हें, पैराथायराइड ग्लैंड प्रोड्यूस करता है। कौन करता है, पैराथायराइड ग्लैंड्स आर रिस्पॉन्सिबल इनकी प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। तो ये क्या करता है बेसिकली, इंक्रीज करता है कैल्शियम के लेवल को। जब भी ब्लड में कम लेवल हो कैल्शियम का, तो ये क्या करता है, जाएगा बोन्स के पास, बोन्स में से निकालेगा, किडनी से रीअब्जॉर्ब करवाएगा और हेंस हमारी बॉडी में कैल्शियम का लेवल क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। तो करेक्ट आंसर क्या है हमारा, ऑप्शन है that is increase the calcium level. Decrease नहीं करता, डिक्रीज हमारा करता है हार्मोन, तो ये हो गया इनकरेक्ट। अफेक्ट करता है, क्यों नहीं करता है, नन ऑफ the above है नहीं क्योंकि एक हमें करेक्ट मिल गया। तो पैराथायराइड हार्मोन क्या करता है, कैल्शियम के लेवल को बॉडी में इंक्रीज करते हैं। आगे चलते हैं, लिखा है किडनी सिक्रीट्स विच हार्मोन। जो किडनी है वो कौन सा हार्मोन निकालती है, is it calcitonin, thyroxine, renin या ऑक्सीटोसिन। कैल्सीटोनिन की बात करें तो कैल्सीटोनिन हमारा कौन निकालता है, हमारा थायराइड ग्लैंड प्रोड्यूस करता है। कौन करता है, हमारा थायराइड ग्लैंड प्रोड्यूस करता है, तो ये नहीं है। थायरोक्सिन भी हमारा थायराइड ग्लैंड ही प्रोड्यूस करता है। ऑक्सीटोसिन की बात करें तो ये हमारा पोस्टीरियर पिट्यूटरी रिलीज करता है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी निकालता है, तो ये भी नहीं है। तो ये तीन ऑप्शन हो। Renin is our correct answer. Renin को हम एंजियोटेंसिनोजेनेस भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या करता है बेसिकली, हमारा पार्टिसिपेट करता है बॉडी का जो रास सिस्टम होता है, जिसको हम रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, तो उसमें ये पार्टिसिपेट करता है, मतलब ये हमारा जो बीपी है, ब्लड प्रेशर है, वो रेगुलेट करने में हेल्प करता है। सो करेक्ट क्या है हमारा option C, that is renin.
आगे चलते हैं, क्या लिखा है, suprarenal glands have how many parts. पूछा है कि कितने पार्ट्स होते हैं सुप्रारीनल ग्लैंड के, तो पता होना चाहिए सुप्रारीनल ग्लैंड होती कौन सी है। तो वो जैसे ही हमारी किडनी है तो किडनी के ऊपर हमारा एक स्ट्रक्चर होता है या ग्लैंड होता है जिसको हम बोलते हैं एड्रीनल ग्लैंड। क्या बोलते हैं? Adrenal gland. तो ये एड्रीनल ग्लैंड को ही सुप्रारीनल ग्लैंड बोलते हैं। सुप्रारीनल, सुप्रा मतलब ऊपर, रीनल मतलब किडनी, तो किडनी के ऊपर जो ग्लैंड है उसे क्या बोलेंगे? सुप्रारीनल ग्लैंड या एड्रीनल ग्लैंड। तो इसके कितने पार्ट है? तो अगर हम इसका ऐसे स्ट्रक्चर बनाएं तो बेसिकली इसके दो पार्ट होते हैं मेन मेन हमारा होता है कॉर्टेक्स और मेड्यूला। ये हमारा हो गया कॉर्टेक्स, एड्रीनल कॉर्टेक्स, और बीच वाला हो गया हमारा मेड्यूला। ठीक है, तो कितने मेन पार्ट है हमारे एड्रीनल ग्लैंड के? That is two. So correct answer है हमारा option A, that is two. B नहीं है, फोर, फोर नहीं है, फाइव नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं, क्या लिखा है, macrophages in the lungs are known as dash. हमें बोला जो मैक्रोफेजेस होते हैं मतलब जो कोई आउटसाइड फॉरेन चीज बॉडी में आ जाए, ठीक है, उसे किल करने वाले जो मैक्रोफेजेस सेल है, जब वो लंग्स में प्रेजेंट होते हैं तो उन्हें क्या बोलते हैं? तो इनको हम लोकेशन वाइज डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जैसे मेसेंजियल सेल्स हमारे किडनी में होते हैं, मतलब किडनी के मैक्रोफेजेस को हम मेसेंजियल सेल्स बोलते हैं। ग्लायल सेल्स ब्रेन वालों को बोलते हैं, ठीक है, मतलब ब्रेन में जो मैक्रोफेजेस है उन्हें क्या बोला जाता है? ग्लायल सेल्स बोला जाता है। कुफर सेल्स हमारे लिवर में प्रेजेंट होते हैं, लिवर के जो मैक्रोफेजेस हैं उन्हें कुफर सेल्स बोला जाता है। और वैसे ही डस्ट सेल्स जो है वो हमारे किसके हैं? लंग्स के हैं। किसके हैं? लंग्स के। तो लंग्स के जो हमारे मैक्रोफेजेस है उन्हें डस्ट सेल्स बोला जाता है। सो करेक्ट हमारा क्या है? Option C. आगे चलते हैं, क्या लिखा है, which is the name given to the condition in which fluids accumulate in the body and causes swelling. क्या बोला जाता है उस कंडीशन को जिसमें हमारी बॉडी में फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है, पानी भर जाता है और जिसकी वजह से स्वेलिंग हो जाती है? एडीमा, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, डायबिटीज या रीनल फेलियर। रीनल फेलियर की बात करें तो मतलब किडनी काम करना बंद कर गई है, फेल हो गई है, तो वो कंडीशन होती है रीनल फेलियर, ये नहीं है। डायबिटीज आपको पता है हाई ग्लूकोज होता है जब ब्लड में हाई शुगर होता है, ये भी नहीं है। ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस मतलब हमारा जो ग्लोमेरुलर कैप्सूल होता है उसकी आइटिस मतलब इन्फ्लामेशन हो जाए उसे बोलते हैं, तो ये भी नहीं है। So oedema is our correct answer. Oedema एक ऐसी कंडीशन है तब बोला जाता है जब बॉडी में स्वेलिंग हो जाती है, एक्सेसिव फ्लूइड हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाता है। सो करेक्ट आंसर क्या है हमारा? Option A. आगे चलते हैं, क्या लिखा है, which of the following connects bone to a muscle. इनमें से कौन सा हमारा जोड़ता है बोन को मसल के साथ? ठीक है, तो हमारे पास दो आ जाते हैं कंडीशन, ये बहुत फ्रीक्वेंट आस्क्ड क्वेश्चन है। बोन टू बोन कौन जोड़ता है और बोन टू मसल कौन जोड़ता है? तो बोन टू बोन जोड़ता है हमारा लिगामेंट, और बोन टू मसल हमारा जोड़ता है टेंडन। तो यहाँ पे हमसे पूछा है बोन टू अ मसल, तो बोन टू मसल कौन जोड़ता है? Tendon. So our correct answer is tendon. Ligament बता चुकी हूँ, बोन टू बोन जोड़ता है, तो ये इनकरेक्ट है। ए और बी पॉसिबल नहीं है, ठीक है, नन ऑफ the above है नहीं क्योंकि एक हमें करेक्ट मिल गया, तो tendon is our correct answer. आगे बोला which of the following is the universal recipient. ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, दो तरह की कैटेगरी ज्यादा पूछी जाती है, एक पूछी जाती है यूनिवर्सल डोनर, एक पूछी जाती है यूनिवर्सल रेसिपिएंट की। तो डोनर कौन हो गया जो सबको ब्लड दे सकता है, वो हमारे ओ भाई साहब, और रेसिपिएंट मतलब जो सबसे ब्लड ले सकता है वो हमारे ए बी भाई साहब, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है हमारा option A, that is A B. आगे चलते हैं, क्या लिखा है what are known as a fundamental unit of contraction. हमें बोला है कि इनमें से फंडामेंटल यूनिट ऑफ कंट्रैक्शन मतलब कौन सा ऐसी चीज है, फेसिकल्स है, सार्कोलेमा है, टेंडन है, मायोफिब्रिल्स है, जो कि कंट्रैक्शन करने में हेल्प करता है, कंट्रैक्ट करने में मसल्स को, ठीक है। सो, हमारा करेक्ट आंसर है मायोफिब्रिल। मायोफिब्रिल्स में हमारे पास मसल्स फाइबर आ जाते हैं, मायो मतलब मसल और फाइब्रिल्स मतलब मसल के फाइबर, जैसे कि हमारे पास एक्टिन आ गया, मायोसिन आ गया, तो ये हमारे रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, कंट्रैक्शन के लिए। तो फंडामेंटल यूनिट ऑफ कंट्रैक्शन कौन है हमारा, myofibril is our correct answer. बाकी के तीन हमारे गलत ऑप्शन है। आगे चलते हैं, क्या लिखा है the movement of the body away from the midline is known as dash, is it abduction, adduction, extension या रोटेशन। हमें बोला है बॉडी का मूवमेंट होना away from the midline, जैसे ये मेरी बॉडी है, ठीक है, अगर मैं इससे हाथ दूर की साइड लेके जा रही हूँ, मतलब मेरी जो मिड लाइन है उससे क्या लेके जा रही हूँ, दूर लेके जा रही हूँ, तो उसे बोलते हैं एबडक्शन। क्या बोलते हैं उसे, एबडक्शन। अगर मैं अपनी बॉडी की तरफ ला रही हूँ तो उसे बोलते हैं एडक्शन। आप कैसे इसको याद रखोगे, एडक्शन, मतलब आपकी मिड लाइन में वो चीज ऐड हो रही है, वो आपके पास आ रही है, तो वो हो गया एडक्शन। लेकिन यहाँ लिखा है अवे, दूर जा रही है, तो वो हो जाएगा एबडक्शन। सो करेक्ट आंसर क्या है हमारा option A, that is abduction. Adduction नहीं है, एक्सटेंशन नहीं है, रोटेशन नहीं है, बाकी तीन गलत ऑप्शन है। आगे चलते हैं, क्या लिखा है which structure connects the third ventricle of the brain with the fourth ventricle of the brain. जैसे कि ये हमारे पहले लेटरल वेंट्रिकल्स आ गए, लेटरल वेंट्रिकल जैसे वन और टू है, फिर एक कनेक्शन आ जाता है, फिर थर्ड वेंट्रिकल आ जाता है ब्रेन का, और फिर एक कनेक्शन आ जाता है, फिर फोर्थ वेंट्रिकल आ जाता है ब्रेन का। तो हमें बोला है कि जो थर्ड और फोर्थ है वो आपस में किससे जुड़े हैं, मतलब हमें इस स्ट्रक्चर का नाम पूछ रहे हैं, तो इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम सेरिब्रल एक्विडक्ट। क्या बोलते हैं इसे, सेरिब्रल एक्विडक्ट बोलते हैं, या इसे डक्ट ऑफ सिल्वियस भी बोलते हैं। तो ये क्या करता है, थर्ड और फोर्थ वेंट्रिकल को जोड़ता है। लेटरल वेंट्रिकल थर्ड से जुड़े हैं बाय द इंट्रावेंट्रिकुलर फोरामेन की हेल्प से जुड़े हैं, ठीक है। सो करेक्ट आंसर है हमारा सेरिब्रल एक्विडक्ट। कॉर्पस कैलोसम क्या है, इन दोनों के बीच का कनेक्शन है, लेटरल वेंट्रिकल के बीच का कनेक्शन है। तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। करेक्ट ऑप्शन क्या है हमारा, cerebral aqueduct, that is option B.
नेक्स्ट है हमारे पास CSF is synthesized by spinal cord, choroid plexus, dorsal root या बोथ ए एंड बी, ठीक है। तो सीएसएफ होता क्या है पहले तो हमें वो पता होना चाहिए। तो ये है हमारा सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड। क्या है? सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड को बोला जाता है सीएसएफ। ये क्या करता है हमारा, जो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम है उसकी सराउंडिंग में हमारा प्रेजेंट होता है। तो spinal sorry cerebro spinal fluid को सिंथेसाइज कौन करता है? सो करेक्ट आंसर है हमारा option B, that is choroid plexus. Choroid plexus basically के नेटवर्क होता है ब्लड वेसिकल्स का, वेसल्स का, जो कि हमारे वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट होते हैं ब्रेन के, और ये क्या करते हैं बेसिकली सीएसएफ प्रोड्यूस करते हैं। सो करेक्ट आंसर है कोरोइड प्लेक्सस। स्पाइनल कॉर्ड नहीं है, डोर्सल रूट नहीं है, ए और बी नहीं है, ठीक है, करेक्ट है कोरोइड प्लेक्सस। आगे चलते हैं, क्या लिखा है largest part of the brain is dash. हमें बोला कि कौन सा पार्ट ब्रेन का लार्जेस्ट है, cerebrum, cerebellum, medulla oblongata, pons. तो जैसे ये हमारा ब्रेन है, ये हमारा ब्रेन है, ठीक है, ये हमारा अकेला ही सेरिब्रम होता है, ये हमारा क्या है, सेरिब्रम होता है। ये सेरिबेलम है, ये ब्रेन स्टेम है। तो देख लो पूरे ब्रेन में से मेजोरिटी ऑफ पार्ट किसने ऑक्यूपाई कर रखा है, हमारा सेरिब्रम ने, और सेरिब्रम ही हमारा लार्जेस्ट पार्ट ऑफ ब्रेन है। ये आगे फर्दर डिवाइडेड होता है राइट हेमिस्फेयर में, लेफ्ट हेमिस्फेयर में, फिर वो आगे एरियाज में डिवाइड होता है, तो काफी कम्प्लेक्सिटी है। तो सबसे बड़ा पार्ट अगर जनरली पूछे तो वो है हमारा सेरिब्रम, ठीक है। आगे चलते हैं, क्या लिखा है name of the longest cranial nerve. सबसे लंबी क्रेनियल नर्व हमारी कौन सी होती है? फेशियल है, ओक्यूलोमोटर है, वेगस है, ट्रॉक्लियर है। तो क्रेनियल नर्व्स को लर्न करने का तरीका क्या है? ऊटा फेगवा, ऊटा फेगवा। तो ये हमारे पास एक ट्रिक होती है हमारी तेरह जो nerves spinal sorry cranial nerves है उनको लर्न करने के लिए हमारे पास, ठीक है। हमारे पास यहाँ आ जाती है olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, accessory, glossopharyngeal, vagus, ठीक है। हमारे पास हाइपोग्लोसल आ गई। तो ये हमारे पास क्या है, क्रेनियल नर्व्स की कैटेगरीज है। तो इनको, इनसे हम देख सकते हैं कि कैसे ये सीरीज वाइज आप इस शॉर्टकट से इसको याद कर सकते हो। तो यहाँ से पूछा लॉन्गेस्ट क्रेनियल नर्व है, लॉन्गेस्ट क्रेनियल नर्व हमारी वी होती है, दैट इज वेगस. वेगस हमारी सबसे लंबी है और ये हमारी टेंथ क्रेनियल नर्व है, ठीक है। फेशियल नहीं है, ऑक्यूलोमोटर नहीं है, ट्रॉक्लियर नहीं है। करेक्ट आंसर का option C, that is vagus. आगे चलते क्या लिखा है, strongest muscle of the body. हमारी बॉडी का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मसल कौन सा होता है, ठीक है। Is it buccinator, okay, is it sartorius, masseter या ग्लूटियस मैक्सिमस। तो बेसिकली हमारा जो मैसेटर मसल होता है वो हमारा कहाँ पे होता है, प्रोमिनेंट मसल है ये।
क्या है? प्रोमिनेंट मसल है किसका? जॉ का, हमारे जबड़े का ये क्या है? प्रोमिनेंट मसल है, ठीक है। और जाइगोमेटिक जो हमारी चीक बोन होती है वहां से निकलता है। तो ये हमारा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मसल होता है पूरी बॉडी का। बक्सीनेटर हमारा च्यूइंग मसल है वो नहीं है, सार्टोरियस टेलर मसल है वो नहीं है, ग्लूटियस मैक्सिमम भी नहीं है। करेक्ट आंसर है option C that is masseter. आगे चलते हैं, लिखा है which structure is responsible for the balance of the body and is located in the inner ear. ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है जो कि हमारी बॉडी का बैलेंस बना के रखता है, मतलब हम खड़े हैं तो हमारा एक पोस्चर या बैलेंस बना के रखे हैं, हम गिरेंगे नहीं। और ये ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि हमारा इनर आई में प्रेजेंट होता है। Is it Eustachian tube, vestibular apparatus, cochlea या स्टेप्स? तो स्टेप्स तो देखो हमारा मिडल ईयर में होता है, ये तो है नहीं, बचे तीन, ठीक है। यूस्टाचियन ट्यूब बेसिकली हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेंटेन करता है बाहर से अंदर का, तो ये भी नहीं है, ठीक है। कॉक्लिया हमारा हियरिंग में हेल्प करता है, ये भी नहीं है। तो vestibular apparatus is our correct answer. Vestibular apparatus हमारा एक ऐसा ऑर्गन है, ऐसा पार्ट है जो कि हमारी बॉडी का बैलेंस मेंटेन करके रखता है और कहाँ प्रेजेंट होता है? इनर ईयर में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है skeleton of faces formed by how many bones. हमें बोला है जो स्केलेटन है फेस का वो कितनी हड्डियों से मिलकर बना है, बोन से मिलकर बना है, ट्वेंटी से, फोर्टीन से, ट्वेंटी सेवन से या थर्टी फोर से। तो बेसिकली जो हमारा फेस होता है उसमें फोर्टीन बोन्स होती हैं। कौन कितनी होती हैं? फोर्टीन बोन्स होती हैं। कौन कौन सी? नेजल दो, ठीक है, लैक्रिमल दो, इंफीरियर नेजल कॉन्का, ठीक है, ये भी दो होती है हमारे पास, मैक्सिला दो, मैंडिबल एक, ठीक है, पैलेटाइन दो, जाइगोमेटिक दो और वोमर एक। तो ये मिला के हमारा क्या बनता है? Two two four six eight और ये हमारे पास टेन ट्वेल्व थर्टीन और फोर्टीन। तो टोटल हमारे पास क्या है? फोर्टीन बोन्स है जो कि मिलकर क्या बनाती है? हमारे स्केलेटन ऑफ फेस बनाती है। सो करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन बी that is fourteen. आगे चलते हैं, क्या लिखा है? Number of lobes in the right lung. Right lung में कितने लोब्स होते हैं? तो जैसे ये हमारे लंग्स हैं, जो हमारा राइट लंग है और लेफ्ट लंग है, राइट डिवाइडेड होता है हमारा तीन लोब्स में और जो लेफ्ट होता है वो हमारा डिवाइडेड होता है सॉरी दो लोब्स में ही हमारा डिवाइड होता है, one two three and one and two. तो हमसे पूछा है कि राइट लंग में कितने लोब्स होते हैं, तो राइट लंग्स में हमारे तीन लोब होते हैं। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी that is three.
आगे चलता है, लिखा है least stable joint of the body, सबसे लीस्ट स्टेबल मतलब जो जल्दी टूट जाता है, तो कौन सा ऐसा जॉइंट है जो कि बहुत ही कम स्टेबल है? तो ball and socket joint, pivot, hinge या none of the above. So basically जो बॉल एंड सॉकेट है वो मोस्ट मोबाइल जॉइंट होता है बॉडी का, मतलब सबसे ज्यादा मूवमेंट अगर कोई जॉइंट देता है तो वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट देता है, और इसी की वजह से इस काफी ज्यादा मूव कर सकता है, इसी की वजह से ये क्या बन जाता है, लीस्ट स्टेबल, कि इतना स्टेबल नहीं है, बाकी इतना मूव नहीं करता है तो वो बचे रहते हैं, लेकिन ये ज्यादा मूव करता है तो इसलिए इसका टूटने का खतरा भी ज्यादा होता है। तो लीस्ट स्टेबल जॉइंट कौन सा है हमारा? Option A, that is ball and socket joint. आगे चलते क्या लिखा है, inner most layer of the blood vessel is known as dash. हमें बोला इनर मोस्ट लेयर जो ब्लड वेसल की होती है वो कौन सी है? तो ब्लड वेसल है कोई भी जिसमें ब्लड बहता है उसकी तीन लेयर्स होती है, ठीक है। जो हमारे पास सबसे इनर वाली होती है उसे हम बोलते हैं ट्यूनिका इंटिमा, जो हमारी मिडल वाली होती है उसे ट्यूनिका मीडिया, और जो बाहर वाली होती है उसे बोलते हैं ट्यूनिका एडवेंटिशिया। ये तीन लेयर के नाम होते हैं ब्लड वेसल के, आपको याद रखने हैं। बाहर वाला एडवेंटिशिया, बीच वाला मीडिया और अंदर वाला इंटिमा। सो, यहाँ से पूछा इनर मोस्ट, सबसे अंदर वाली लेयर कौन सी हमारी? इंटिमा। सो करेक्ट आंसर है हमारा ट्यूनिका इंटिमा। ओके, आगे चलते हैं, क्या लिखा है, which of the following has our olfactory area. हमारा ओल्फैक्टरी एरिया, ओल्फैक्टरी मतलब सूंघने वाला एरिया। तो आपको याद रखनी है एक चीज, सुनना, सूंघना और चखना, ठीक है। सुनना, सूंघना, मेरी हिंदी पुअर है पर कोई नहीं, आप देख लेना, और चखना, ठीक है। ये तीन चीजें हमारा सुनना, सूंघना और चखना, ये हमारा टेम्पोरल लोब में होता है। कहाँ होता है? टेम्पोरल लोब में होता है। तो यहाँ पे सूंघना दिया हुआ है तो वो कहाँ होगा हमारा? टेम्पोरल लोब में। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। फ्रंटल की बात करें तो जो भी हमारे वॉलंटरी एक्शन है, हाथ को चलाना, पैर को चलाना, ये फ्रंटल करता है, ये गलत है। ऑसिपिटल हमारा विजन को कंट्रोल करता है जिससे हम देख सकते हैं, ये भी गलत है। पेराइटल भी गलत है। तो temporal is our correct answer. Temporal में याद रखना सुनना, सूंघना और चखना, ठीक है। आगे चलता है, लिखा है longest part of the small intestine. सबसे लंबा पार्ट कौन सा है स्मॉल इंटेस्टाइन का? तो स्मॉल इंटेस्टाइन के हमारे पास तीन पार्ट होते हैं, ड्यूडिनम, जीजुनम और इलियम, ये तीन होते हैं, ठीक है। सबसे पहला सबसे छोटा, फिर सबसे बड़ा, फिर थोड़ा उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा होता है इलियम। सबसे लंबा स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन सा पार्ट होता है? इलियम। तो यही पूछा लॉन्गेस्ट पार्ट कौन सा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इलियम। ज्यूजुनम नहीं है, ड्यूडिनम नहीं है, कोलोन तो लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। सो करेक्ट आंसर है option B. That is all about today's video. Hope आपको अच्छे समझ आ गया। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। And thank you.